Hello everyone, welcome to Vidyashri Academy. I hope you are doing well. आज हम पढ़ने वाले हैं पर्यावरण से संबंधित प्रश्न जो कि सारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Environment के, तो विदाउट टाइम वेस्ट की करें स्टार्ट करते हैं। First question is, green house प्रभाव क्या है? तो ग्रीन हाउस प्रभाव में सूर्य से आने वाली किरणें पृथ्वी पर तो आ जाती हैं, लेकिन सी ओ टू गैस के घेरे के कारण वापस नहीं जा, वापस नहीं आ पाती। तो जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं वो क्या है, वो Environment, वो पृथ्वी पर आ गई हैं, आ जाती हैं, लेकिन क्या होता है कि सी ओ टू गैस के कारण वो क्या हो जाती हैं, यहीं पर रह जाती हैं, वापस नहीं हो पाती, जिसके कारण क्या होता है कि पृथ्वी का टेम्परेचर बहुत अधिक बढ़ जाता है। रेड डाटा बुक का संबंध किससे है? तो विलुप्त, विलुप्ति की कगार पर संकटग्रस्त जातियों से है। अभी हमने कल ही के करंट अफेयर में पढ़ा, पढ़ा था कि रेड डाटा बुक के द्वारा, रेड डाटा बुक में तीन पौधों की प्रजातियों को सम्मिलित किया गया है जो कि संकटग्रस्त हैं। संकटग्रस्त का मतलब क्या होता है कि जिनका अस्तित्व खतरे में है। और इसमें रेड डाटा बुक को कौन पब्लिश करता है? I U C N, International Union of Conservation Nature, जो है आई you C N, वो क्या करता है, इसको पब्लिश करने का काम करता है, जिसकी स्थापना 1948 में हुई थी और जिसका जो हेडक्वार्टर है वो स्विट्जरलैंड में स्थित है। इतने क्वेश्चन आपको पता होने चाहिए इससे रिलेटेड। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन पीस क्या है? तो ग्रीन पीस है वो एक पर्यावरण की योजना है जो कि पर्यावरण की सुरक्षा के लिए काम करती है। भारत का पर्यावरण शिक्षा अनुसंधान केंद्र कहाँ है? Environment एजुकेशन सेंटर, जो Environment एजुकेशन सेंटर है ये कहाँ पर स्थित है? ये अहमदाबाद गुजरात में है। तो हमें ये कैसे याद रहेगा कि अहमदाबाद गुजरात में है? तो जो पर्यावरण की सुरक्षा है, पर्यावरण की जो शिक्षा है वो बहुत अधिक जरूरी है, बहुत अधिक अहम है। याद रखिएगा, इससे आपको याद रहेगा कि ये कहाँ पर है, अहमदाबाद में है। विश्व वन्य जीव कोष, आपने डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का नाम सुना होगा, वर्ल्ड वाइड फंड। तो विश्व वन्य जीव कोष के द्वारा जो प्रतीक चिन्ह बनाया गया है वो किस पशु को बनाया गया है? तो वो बनाया गया है पांडा को। यह प्रश्न भी पूछा गया है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन महोत्सव किसने प्रारंभ किया? तो के एम मुंशी जी ने वन महोत्सव का शुभारंभ किया था। ताजमहल के पीले पड़ने का कारण क्या है? तो ताजमहल, अगर आप लोगों में से जो लोग भी ताजमहल अभी रिसेंटली ईयर्स में देखने गए होंगे तो उन्होंने देखा होगा कि ताजमहल की जो तस्वीर देखी होगी तो वो तो वो एकदम आपको वाइट सुंदर सा मिलेगा, लेकिन अभी अगर आप ताजमहल देखने जाएंगे तो आपको कुछ उसमें येलोइश कलर के स्पॉट देखने मिलेंगे। ये किस कारण है? तो ये सब हुआ है एसिडिक रेन के कारण। जो एसिड रेन होता है इसमें क्या होता है, जो एसिड होते हैं जिसमें एच सी एल होता है, एच एन ओ थ्री होता है। तो ये जो एसिड होते हैं, ये बहुत ही इनकी जो एसिडिटी होती है, अम्लीयता होती है, वो बहुत अधिक होती है, जिसके कारण क्या होता है, इनमें पीले रंग का स्पॉट बन जाता है और ये बहुत अधिक हानिकारक भी होते हैं। तो याद रखिएगा कि अम्लीय वर्षा। फोटोकॉपी मशीन में कौन सी गैस उत्पादित होती है? तो फोटोकॉपी मशीन से भी ओजोन गैस का निष्कासन होता है। वायुमंडल में कौन सी गैसें सर्वाधिक हैं? तो वायुमंडल में सबसे अधिक गैस है वो नाइट्रोजन है, जिसका परसेंट लगभग 78 परसेंट है। याद रखिएगा, ये प्रश्न पूछा गया है। संयुक्त राष्ट्र, एक मिनट, ग्रीन हाउस प्रभाव का प्रत्यक्ष प्रमाण क्या होगा? तो green house प्र, प्र, ग्रीन हाउस गैस का जो डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है वो क्या होता है कि इससे ग्लेशियर जो रहते हैं तो ग्लेशियर पिघलने लगते हैं। तो जो हिम जमी हुई है, जो बर्फ़ जमी हुई है, उसका क्या होता है, पिघलाव होता है, जिसके कारण जो होता है वो नदियों का जल स्तर बहुत अधिक बढ़ जाता है, जिसके कारण बाढ़ की संभावना भी हो सकती है और इससे जलीय जीव भी प्रभावित होते हैं। भारत का कौन सा राज्य टाइगर स्टेट के रूप में जाना जाता है? तो जो न्यू जनगण, न्यू टाइगर की गणना हुई थी उसमें सबसे अधिक नंबर ऑफ टाइगर कहाँ पर है? एमपी में है, जो कि है 526। ये याद रखिएगा, इससे पहले कर्नाटका को टाइगर स्टेट माना जाता था, लेकिन अब टाइगर स्टेट का दर्जा मध्य प्रदेश को प्राप्त हुआ है। विश्व पर्यावरण दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 5 जून वर्ल्ड Environment डे होता है, पर्यावरण संरक्षण दिवस, जो कि 1973 से मनाया जा रहा है। और जो पर्यावरण संरक्षण अधिनियम है ये कब का है? ये 1972 का है, तो उसको भी याद रखिएगा। Carbon dioxide, sulphur dioxide, carbon monoxide, ये कौन सा प्रदूषण होगा इन सबसे? तो चाहे वो सी ओ टू हो, एस ओ टू हो या एन ओ टू हो, सी ओ हो, ये सब क्या करते हैं? ग्रीन हाउस गैस, ये वायु प्रदूषण की गैसें हैं। तो ये सब इन गैसों की अतिरिक्त मात्रा के कारण क्या होता है? वायु प्रदूषण होता है। सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी है जिससे सबसे अधिक ओजोन का डिप्लीशन होता है? वो है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। याद रखिए जो, जो रेफ्रिजरेटर में यूज होती है फ्रीऑन गैस, वो भी क्लोरोफ्लोरोकार्बन के लिए क्या होती है? उत्तरदायी होती है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन के कारण क्या होता है? जो समताप मंडल में ओजोन परत है, समताप मंडल में आपने देखा होगा ओजोन परत होती, ओजोन परत जो है तो वो क्या करती है, जो सूर्य से आने वाली यूवी रेज होती हैं, हानिकारक किरणें होती हैं, उनको धरती पर आने से रोकती है। यहाँ पर एक सुरक्षा कवच की तरीके से काम करती है। लेकिन जब क्लोरोफ्लोरोकार्बन का स्तर बढ़ जाता है तो यहाँ पर क्या होती है, जो ये परत होती है इसका क्षरण होने लगता है, जिसके कारण क्या होता है, हानिकारक यूवी रेज धरती पर आ जाती हैं और ये मानव की स्किन के लिए, पशुओं के लिए बहुत अधिक हानिकारक होती हैं। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड, आपने बीओडी सुना होगा, क्लोरोफ्लोरोकार्बन किन गैसों का संयुक्त रूप है? तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन किस किस से मिलके बनेगा? क्लोरीन और कार्बन, क्लोरोफ्लोरो और फ्लोरीन, क्लोरीन, कार्बन और फ्लोरीन से मिलके बनेगा। केंद्र सरकार द्वारा पर्यावरण विभाग की स्थापना कब की गई? तो 1980 में, इसको भी याद रखिएगा, 1980 में पर्यावरण विभाग की स्थापना की गई। पर्यावरण दुश्मन किस वृक्ष को कहा जाता है? तो पर्यावरण दुश्मन कहा जाता है यूकेलिप्टस को, ये भी याद रखिएगा। देश में पारिस्थितिकी अनुसंधान और प्रशिक्षण केंद्र कहाँ स्थित है? बेंगलोर, कर्नाटका में स्थित है। आकाश नीला दिखाई क्यों देता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कई बार आ चुका है। तो जो प्रकीर्णन की घटना होती है उसी के कारण आकाश नीला दिखाई देता है। What is the full form of BOD? Biological oxygen demand. COD का फुल फॉर्म क्या होता है? Chemical oxygen demand. तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड परीक्षा किस प्रदूषण, मतलब कौन सा ऐसा पॉल्यूशन है जिसकी टेस्टिंग के लिए बीओडी का यूज़ किया जाता है? तो वो है वाटर पोल्यूशन। वाटर कितना पॉल्यूटेड है उसका पता करने के लिए क्या करते हैं, बीओडी का टेस्ट किया जाता है। पौधे अपनी खाद्य निर्माण की प्रक्रिया में CO2 gas वायुमंडल से लेते हैं और बदले में जीवधारियों को सांस लेने हेतु मुक्त करते हैं ऑक्सीजन। फिर विश्व वन्य जीव कोष, तो ये हम पढ़ चुके हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, ये स्विट्जरलैंड में स्थित है। विश्व वानिकी दिवस के एम मुंशी जी की याद में मनाया जाता है 21 मार्च को, ये भी याद रखिएगा। ध्वनि प्रदूषण कितने डेसिबल से मापा जाता है? तो पैंसठ डेसिबल से क्या माना जा, क्या माना जाता है? ध्वनि प्रदूषण मापा जाता है। पर्यावरण क्या है? हमारे चारों ओर का आवरण ही पर्यावरण कहलाता है। सीएनजी का फुल फॉर्म क्या है? कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, याद रखिएगा। एलपीजी का फुल फॉर्म क्या है? Liquid petroleum gas. CNG का फुल फॉर्म क्या है? Compressed natural gas. CFC का फुल फॉर्म क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। इस तरीके से Environment से रिलेटेड फुल फॉर्म भी पूछे जाते हैं। प्राचीन काल में उगाया जाने वाला फल वृक्ष कौन सा था? तो वो था खजूर। राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार कितने भूभाग पर वन होना अनिवार्य है? तो एटलीस्ट 33% भूमि पर क्या होना चाहिए? वन होना आवश्यक है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अब डेज की बात आई है तो हम एक बार सारे डेज डिस्कस कर लेते हैं। 22 मार्च को कौन सा दिवस रहता है? 22 मार्च को रहता है जल दिवस। जल दिवस में याद रखिएगा इस वर्ष की जो थीम है वो है इनविजिबल वाटर को विजिबल बनाना। फिर 22 जो डेट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर याद रखिएगा 22 अप्रैल। 22 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व पृथ्वी दिवस। विश्व पृथ्वी दिवस। फिर 22 मई याद रखिएगा, बाईस मई को कौन सा दिवस रहता है? जैव विविधता दिवस। बायोडाइवर्सिटी डे जो रहता है वो कब रहता है? बाईस मई को रहता है। पाँच जून को कौन सा दिवस रहता है? पाँच जून को रहता है विश्व पर्यावरण दिवस। और अभी हमने क्या पढ़ा? इक्कीस मार्च। इक्कीस मार्च को कौन सा दिवस रहता है? विश्व वन्य जीव दिवस। तो इतने डेज आपको याद रखना है। और एक और इक्कीस जून, इक्कीस जून को कौन सा डे रहता है? इक्कीस जून को रहता है योगा डे, जो वैश्विक स्तर पर मनाया जाता है। अगर आपने इम्पोर्टेंट डेज और उनकी थीम अगर आप पढ़ना चाहते हैं पूरे साल भर में कौन-कौन से दिवस मनाए जाते हैं और उनकी थीम क्या है, तो मैंने एक सेपरेट लेक्चर बनाया है, आप उसे ज़रूर देख लीजिएगा। सफोकेशन क्या है? तो सफोकेशन जैसे बोलते हैं ना, बहुत अधिक गर्मी लगती है, बहुत कंजस्टेड जगह होती है, तो बहुत सफोकेशन हो रहा है। इसका मतलब क्या है कि ऑक्सीजन की कमी हो रही है। बायोटेक्नोलॉजी पार्क कहाँ पर स्थित है? तो बायोटेक्नोलॉजी पार्क लखनऊ में स्थित है। ये कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न थे। अगर आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही है तो please like, share and subscribe. Environment के क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, साइंस के अंतर्गत भी आते हैं, तो आपको बहुत अच्छे से ये क्वेश्चन तैयार करने हैं। हम एक सेपरेट वीडियो लेके आएंगे जिसमें हम सारे Environment के जो जो प्रोटोकॉल्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन है Environment से रिलेटेड, उनको पढ़ लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो please share. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।